हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा केबल डिजाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिजाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, इस डिजाइन को आप जेंट्स, लेडीज और बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिजाइन बहुत ही प्यारा लगता है। इस डिजाइन को बनाने के लिए आपको 17 के मल्टीपल फंदे लेकर 7 फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिजाइन आपके किसी भी प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 17 के मल्टीपल देखिए, आप पहले 17 फंदे गिन लीजिए, फिर से 17, फिर से 17, बार बार 17 17 फंदे गिनते जाइए और लास्ट में आपके 7 फंदे होने चाहिए। ये डिजाइन सीधी साइड से शुरू होता है और 10 सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। ये डिजाइन बनाने में बहुत आसान है, इसको न्यू बिगनर्स भी आसानी से बना सकती हैं। तो चलिए देखते हैं कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। तो फ्रेंड्स, जो डिजाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई, वही पहली सिलाई मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। तो डिजाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं 41 यानी 41 फंदे, 17 के मल्टीपल करके और 7 फंदे एक्स्ट्रा। अब डिजाइन की पहली सिलाई और सीधी साइड पर, तो देखिए पहला फंदा हमारा एज स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो जाएगा। एज स्टिच के बाद दो फंदे उल्टे, धागा पीछे कर लीजिए, एक फंदे को बिना बुने ऐसे उतार लीजिए, फिर आप धागा अपनी तरफ कर लीजिए और दो फंदे उल्टे बनाइए। अब हम धागा पीछे करेंगे और 12 फंदे सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये बारह। तो देखिए पहला फंदा एज स्टिच, इसे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने जो डिजाइन बनाया इसी को बार बार रिपीट करेंगे। दो उल्टा फंदा बुनिए, फिर धागा पीछे करके एक फंदे को स्लिप कीजिए, फिर दो फंदे उल्टे बनाइए, फिर बारह फंदे सीधे बनाइए। तो देखिए दोबारा डिजाइन को रिपीट कर रहे हैं, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदे को स्लिप करेंगे, फिर धागा अपनी तरफ और दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागे को पीछे कर लेंगे और बारह फंदे सीधे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये बारह। जितने भी फंदे हों, यही सत्रह सत्रह फंदे का डिजाइन बनाते जाइए। लास्ट में आपके छः फंदे होंगे। दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा स्लिप कर लीजिए, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। अब ये जो हमारा एज स्टिच है, इसे आप उल्टा बनाइए या सीधा बनाइए, मैं इसे उल्टा ही बुन लेती हूँ। तो पहली सिलाई हमारे डिजाइन की कंप्लीट हो गई। दूसरी सिलाई उल्टी साइड पर। इस डिजाइन में उल्टी साइड की सभी सिलाइयाँ बिल्कुल उल्टी बुनी जाएंगी, तो बहुत ही आसान डिजाइन हो जाता है जो हमारा उल्टी साइड से उल्टा बुना जाता है। धागा अपनी तरफ कर लीजिए और सभी फंदों को उल्टा बुनते हुए दूसरी सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए, दूसरी सिलाई को उल्टा बुनते हुए मैंने कंप्लीट कर लिया। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिए कैसे बनाएंगे। पहला फंदा एज स्टिच है, उतारिए या उल्टा बनाइए। अब यहाँ से हमारा डिजाइन बनेगा। एज स्टिच के बाद दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदे को स्लिप करेंगे, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। अब हम धागा पीछे करेंगे। ये जो हमारे बारह फंदे हैं ये हमारे ट्विस्ट किए जाएंगे। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। पहले हम ये छः फंदे ट्विस्ट करेंगे। तो ये तीन यहाँ पर बुने जाएंगे और ये तीन बीच में। तो हम इन पहले वाले तीन फंदों को छोड़ देंगे और आगे की साइड से अगर टाइट लगे तो पहले इन तीनों फंदों को आप थोड़ा थोड़ा सिलाई डाल के लूज कर लीजिए। फिर इन तीन फंदों में सिलाई डालिए। इन तीन को आप ऐसे पकड़ लीजिए एक उंगली और एक अंगूठे की सहायता से, ताकि ये गिरे ना। फिर तीनों को उतारिए और बैक साइड की सिलाई पर ऐसे करके आप इनको डाल दीजिएगा। ये तीन फंदे आपने ऐसे डाल लेने हैं। अब ये जो तीन है इस सिलाई पर, इनको ऐसे लेकर आइए और इन तीन के आगे डाल दीजिए। धागा हमने पहले ही पीछे कर लिया है और इन छह फंदों को अब हम सीधा बनाएंगे। एक बुन दिया, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। इनको आप थोड़ा ध्यान से बनाइए क्योंकि ट्विस्ट करने पर ये थोड़े टाइट हो जाते हैं, दो का एक नहीं होना चाहिए। अब ये जो छः बच गए, इन छः को ट्विस्ट करेंगे। तो देखिए एक, दो, तीन, इन तीन फंदों को हम छोड़ देंगे और अगले वाले जो तीन हैं थोड़ा थोड़ा लूज कर लीजिए अगर टाइट लगे तो, और बैक साइड से इन तीन फंदों में आप ऐसे करके सिलाई को डाल दीजिए। अब ये जो तीन हैं इनको आप एक उंगली और अंगूठे की सहायता से ऐसे पकड़ लीजिए ताकि ये फंदे ना गिरे, और ऐसे करके इस फ्रंट वाली सिलाई पर डाल दीजिए। अब ये जो तीन हैं इनको पीछे से लाएंगे और इन तीन के आगे कर देंगे। धागा पहले ही पीछे है और इन छह फंदों को अब हम सीधा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। तो देखिए एजस्टीज के बाद यहाँ तक हमारा सत्रह फंदे का डिजाइन बना है। अब इसी डिजाइन को हम बार बार रिपीट करेंगे। तो दो फंदे ये उल्टे बनाएँगे, धागा पीछे एक फंदे को स्लिप करेंगे, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे बनाएँगे। अब हमारी बारह फंदे की केबल बनेगी, तो इन फंदों को ट्विस्ट करना है। एक बार फिर से ध्यान से देख लीजिए, ये तीन फंदे हम छोड़ देंगे और नेक्स्ट वाले तीन फंदों में आगे की साइड से हम ऐसे थोड़ा थोड़ा लूज करते हुए सिलाई को डाल लेंगे। अब ये जो तीन हैं, एक अंगूठे और उंगली की सहायता से उतारते हुए इनको पकड़ लेंगे ताकि ये गिरे ना। फिर बैक साइड की सिलाई पर इन तीनों फंदों को हम ऐसे करके डाल देंगे, तो ऐसे में हमारे फंदे गिरते नहीं हैं। अब ये जो तीन हैं, इन तीन को इनके आगे डाल देंगे और धागा हमने पहले ही पीछे कर लिया। इन छह फंदों को अब आप गिनते हुए बुन लीजिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब नेक्स्ट वाले छः फंदों को हम ट्विस्ट करेंगे, तो पहले वाले तीन को छोड़ दीजिए, नेक्स्ट वाले तीन में थोड़ा सा लूज करते हुए बैक साइड से आप सिलाई को डाल लीजिए। लूज करने का ये फ़ायदा होता है, जब हम ट्विस्ट करते हैं तो ज़्यादा टाइट नहीं बनते हैं, बिल्कुल ठीक रह जाते हैं। अब ये जो अगले वाले तीन हैं, इस एक अंगूठे और उंगली में तीनों को ऐसे पकड़ लेंगे और सिलाई से इन सभी फंदों को उतार देंगे। अब अगली सिलाई पर इन तीन फंदों को डाल लेंगे। ये जो तीन हैं इनको पीछे से लाएंगे और इनके आगे डाल देंगे। अब इन छह को भी सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। जितने भी फंदे हों यही सत्रह सत्रह फंदे का डिजाइन बनाते जाइए। लास्ट में आपके छः फंदे हैं, दो फंदे आप उल्टे बुनिए, धागा पीछे, एक फंदे को स्लिप कर दीजिए, फिर धागा अपनी तरफ और ये दो फंदे उल्टे। अब ये एडजस्टिच है, इसे उल्टा बनाइए या सीधा बनाइए। तो तीन सिलाइयाँ हमारे डिजाइन की कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई उल्टी साइड पर, धागा अपनी तरफ कीजिए और इस तरह से उल्टा बुनते हुए आप इसकी चौथी सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मेरी चौथी सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई। पांचवी सिलाई है और सीधी साइड है। अब आप इसकी पांचवी सिलाई को ध्यान से देखिए कि कैसे पूरा करेंगे।
पहला फंदा एज स्टिच है, अब यहाँ से डिजाइन शुरू हो जाएगा। एज स्टिच के बाद दो फंदे उल्टे धागा पीछे करेंगे, एक फंदे को हम ऐसे स्लिप कर देंगे, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। अब हम धागा पीछे करेंगे। ये जो हमारे बारह फंदे हैं इसमें से हम तीन फंदे यहाँ सीधे बनाएंगे। तो ये तीन हमने सीधे बना लिए। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, छह फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब धागा पीछे करेंगे और तीन फंदे सीधे बनाएंगे। एज स्टिच के बाद यहाँ तक हमारा सत्रह फंदे का डिजाइन हो गया। इसी को फिर से हम रिपीट करेंगे। तो ध्यान से देखिएगा, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदे को ऐसे स्लिप करेंगे, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे बनाएंगे। अब ये जो बारह फंदे की केबल है इसमें से एक, दो और ये तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ कर लेंगे और छह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब हम धागा पीछे करेंगे और तीन फंदे हम ये सीधे बना देंगे। आपके जितने भी फंदे हों यही सत्रह सत्रह फंदे का डिजाइन बनाते जाइए। लास्ट के छः फंदे हैं, दो उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे, एक को स्लिप करेंगे, फिर दो फंदे उल्टे और लास्ट का एज स्टिच भी हम उल्टा ही बुन देंगे। तो यहाँ पर हमारे डिजाइन की पांच सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई को धागा अपनी तरफ करके उल्टा उल्टा बुन लीजिए। छह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। सातवीं सिलाई और सीधी साइड पर सातवीं सिलाई को अब देखिए, पहला फंदा एज स्टिच है, उतारिए या उल्टा बनाइए। अब दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। सातवीं सिलाई बिल्कुल पांचवीं सिलाई के जैसे ही बनेगी। तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, छह फंदे उल्टे। बहुत ही आसान डिजाइन है और जब आप किसी प्रोजेक्ट पर इसे अप्लाई करोगे तो आपके प्रोजेक्ट की लुक बहुत ही सुंदर आएगी। छह उल्टे बनाने के बाद तीन फंदे सीधे। अब यहाँ से यहाँ तक हमारा सत्रह फंदे का डिजाइन, इसी को बार बार बनाते जाइए। दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदे को हम स्लिप कर देंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ़, छह फंदे उल्टे। धागा अपनी तरफ़ कर लीजिए और इन छह फंदों को आप उल्टा बनाइए, फिर धागा पीछे कर दीजिए और तीन फंदे आप ये सीधे बनाइए। धागा अपनी तरफ़ करके दो उल्टे, धागा पीछे एक फंदे को स्लिप करेंगे और लास्ट के तीन फंदे हम उल्टे बुन देंगे। तो ये हमारी सातवीं सिलाई भी कंप्लीट हो गई। आठवीं सिलाई धागा अपनी तरफ़ करके पूरी उल्टी उल्टी बना दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, उल्टा बुनते हुए मैंने इसकी आठवीं सिलाई बुन ली है। अब आ जाइए इसकी नौवीं सिलाई और सीधी साइड पर। नौवीं सिलाई इसकी पांचवी और सातवीं, इन सिलाइयों के जैसे ही बनेगी। पहला फंदा है जस्ट स्टिच, दो फंदे उल्टे बनाइए, धागा पीछे एक फंदे को स्लिप करेंगे, फिर धागा अपनी तरफ़, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे तीन फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ़ छह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, फिर धागा पीछे और तीन फंदे सीधे। धागे को अपनी तरफ़ करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे एक फंदे को स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे तीन फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ़ छह फंदे उल्टे। बेहद आसान सा डिज़ाइन है और इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हम जो सिलाई यूज करेंगे वो हम अपनी ऊन के अनुसार लेंगे। मैं यहाँ पर ये ओसवाल कंपनी की तीन तार वाली ऊन से बना रही हूँ, तो इसमें मैंने यहाँ पर नौ नंबर की सिलाई ली है। आप देख लीजिए आपकी ऊन मोटी पतली जैसी भी हो वैसे ही आपको सिलाई लेनी है। ये दो उल्टे बुनने के बाद एक फंदे को हम स्लिप कर देंगे, फिर धागा अपनी तरफ और ये दो फंदे उल्टे और लास्ट का एज स्टिच भी उल्टा है। तो नौवीं सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई। दसवीं सिलाई को उल्टा उल्टा बना दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से दस सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो गया है। अब जो मैंने दस सिलाई आपको बनाकर दिखाई, आप इन्हीं दस दस सिलाइयों को बार बार रिपीट कीजिए और ये बहुत ही सुंदर सा डिजाइन आप बना लीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर न्यू जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.